नमस्कार मित्रों, सप्तऋषि की श्रृंखला में आज हम बात करेंगे ब्रह्माजी के एक और मानसपुत्र ऋषि क्रतु के विषय में। श्रीमद् भगवत गीता के नौवें अध्याय में श्री कृष्ण कहते हैं, क्रतु मैं हूँ, यज्ञ मैं हूँ, स्वधा मैं हूँ, औषधि मैं हूँ, मंत्र मैं हूँ, घृत मैं हूँ, अग्नि मैं हूँ और हवन रूप क्रिया भी मैं ही हूँ। इस श्लोक के माध्यम से समझे तो क्रतु का अर्थ श्रोत कर्म के रूप में होता है। श्रोत कर्म का अर्थ है यज्ञों के वैदिक विधान, अर्थात वह कर्म जो वैदिक विधि से किया जाए वह क्रतु होता है। श्री विष्णु पुराण के अनुसार ऋषि क्रतु स्वयंभू मनु के मन्वंतर में सप्तऋषि थे। पुराणों में उल्लेखित है कि ऋषि क्रतु का जन्म ब्रह्माजी के हाथ से हुआ है और वे धर्मज्ञ, सत्यवादी और व्रतपरायण महात्मा है। श्री विष्णु पुराण में ही उल्लेखित है कि भक्त ध्रुव ने जब अपने पिता से उपेक्षित होकर परलोक की प्राप्ति करने की ठान ही ली थी, तब उसे सप्तऋषियों का मार्गदर्शन प्राप्त हुआ। इन सप्तऋषियों में महर्षि क्रतु भी थे, जिन्होंने ध्रुव को भगवान विष्णु की तपस्या करने की सलाह दी थी। इसके अतिरिक्त ब्रह्म वैवर्त पुराण में कथा मिलती है कि ध्रुव के पुत्र राजा उत्कल, जिन्हें राजा सुयज्ञ के नाम से भी जाना जाता है, उन्हें एक समय सूतपा नामक एक ब्राह्मण ने श्रीहीन होने का श्राप दे दिया था। उस समय ऋषि क्रतु एवं अन्य ऋषिगणों के आग्रह पर ही उन ब्राह्मण देव ने राजा उत्कल को क्षमा किया था। कहा जाता है कि सर्वप्रथम वेदों का विभाजन करने वाले ऋषि क्रतु ही थे। इसके अतिरिक्त यह भी उल्लेखित है कि वराह कल्प में महर्षि क्रतु ने ही वेदव्यास के रूप में अवतार ग्रहण किया था और जिस प्रकार वेदों का विभाजन किया था, ठीक उसी प्रकार पुराणों की रचना की और उसे 18 भागों में विभाजित भी किया। ऋषि क्रतु का विवाह प्रजापति दक्ष की पुत्री सन्नति के साथ हुआ था और उनसे उन्हें साठ हजार पुत्र प्राप्त हुए थे। महाभारत के आदि पर्व में इन पुत्रों का उल्लेख कुछ इस प्रकार मिलता है कि ऋषि क्रतु के पुत्र उनके ही समान पवित्र, तीनों लोकों में विख्यात, सत्यवादी, व्रतपरायण तथा भगवान सूर्य के आगे चलने वाले ऋषि हैं। संयुक्त रूप से इन सभी साठ हजार पुत्रों को Valakhilya कहा जाता है। इनका आकार अंगूठे के समान बताया जाता है और वे सूर्य के साथ ही हर दिन आकाश में यात्रा करते हैं। वे सूर्य की सारी अतिरिक्त गर्मी ग्रहण कर मानवता की रक्षा करते हैं, जैसे ओजोन आवरण करता है।
इसके अतिरिक्त ऋग्वेद के आठवें मंडल के ग्यारह भजनों, सूक्तों को भी वालखिल्य कहा जाता है। मार्कंडेय पुराण के अनुसार महर्षि क्रतु के सभी पुत्र ऊर्ध्वरेता हैं, अर्थात कठोर ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले निष्ठावान ब्रह्मचारी है। महाभारत में वालखिल्य मुनियों से जुड़ी एक रोचक कथा भी है। एक समय की बात है जब प्रजापति कश्यप पुत्र की कामना से यज्ञ कर रहे थे, तब उसमें ऋषियों, देवताओं तथा गंधर्वों ने भी उन्हें बड़ी सहायता दी थी। उस यज्ञ में कश्यप जी ने इंद्र को समिधा लाने का कार्य दिया था। साथ ही वालखिल्य मुनियों तथा कुछ अन्य देवगणों को भी यही कार्य दिया गया था। समिधा अर्थात वह लकड़ी जिसे जलाकर यज्ञ किया जाए अथवा जिसे यज्ञ में डाला जाए। अब देखा जाए तो इंद्र तो बहुत ही शक्तिशाली थे, इसलिए उन्होंने अपने बल से लकड़ी का एक पहाड़ जैसा भार उठा लिया और बगैर किसी कष्ट के उसे आश्रम तक ला रहे थे। इंद्र ने मार्ग में वालखिल्य ऋषियों को देखा, जिनका सारा शरीर अंगूठे के मध्य भाग के बराबर था। वे सभी ऋषिगण पलाश की एक छोटी सी टहनी उठाकर आगे बढ़ रहे थे। जब इंद्र ने इन वालखिल्य मुनियों को देखा तो अपने बल के घमंड में हँसी उड़ाते हुए उनका अपमान भी किया। इंद्र के इस व्यवहार से वालखिल्य मुनियों को बड़ा रोष हुआ और उनके हृदय में भारी क्रोध का उदय हो गया। इसके बाद वालखिल्य मुनियों ने तय कर लिया कि वे अब एक दूसरे इंद्र, जिसकी शक्ति वर्तमान इंद्र से सौ गुना बढ़कर हो, ऐसे इंद्र की उत्पत्ति के लिए अनुष्ठान करेंगे। जब इंद्र को इस बात का पता चला तो उसे बड़ा संताप हुआ और वे सहायता हेतु कश्यप जी के पास पहुँचे। कश्यप जी ने इंद्र की बातें सुनी और वालखिल्य मुनियों के पास जाकर बोले, हे तपोधनो, ब्रह्मा जी की आज्ञा से इन पुरंदर को तीनों लोकों के इंद्र बनाए गए हैं, इसलिए आप ब्रह्मा जी का वचन मिथ्या न करें। साथ ही मेरी इच्छा है कि आपका यह अभिष्ट संकल्प भी मिथ्या न हो, इसलिए आपके इस अनुष्ठान से जो भी पुत्र उत्पन्न हो उसे पक्षियों का इंद्र बना दिया जाए। इस समय देवराज इंद्र आपके पास एक याचक बनकर आए हैं, इसलिए इन पर अनुग्रह करें। मुनि कश्यप की बात सुनकर वालखिल्य उनका सत्कार करके बोले, हे प्रजापते, हमारा यह अनुष्ठान इंद्र के लिए हुआ था और आपका यह यज्ञ आपकी संतान के लिए अभिष्ट था, इसलिए इस कर्म से जिस भी पुत्र की उत्पत्ति होगी उन्हें आप ही स्वीकार करें। इस प्रकार कश्यप जी ने वालखिल्य ऋषियों के कर्म को स्वीकार किया और उन्हें अरुण और गरुड़ ऐसे दो पुत्र प्राप्त हुए। अरुण सूर्यदेव के सारथी हैं और गरुड़ पक्षियों के इंद्र हैं।
महाभारत के अतिरिक्त रामायण में भी Valakhilya ऋषियों का उल्लेख मिलता है। कहा जाता है कि वे वशिष्ठ ऋषि के आश्रम में तपस्या किया करते थे। यदि क्रतु ऋषि के गोत्र या वंश की बात की जाए तो मत्स्य महापुराण में वर्णन मिलता है कि वैवस्वत मन्वंतर में जब ऋषि क्रतु संतानहीन हो गए, तब उन ऋषि श्रेष्ठ ने अगस्त के धर्मज्ञ पुत्र इद्मवाह को पुत्र रूप में स्वीकार कर लिया। तभी से अगस्त्यवंशी क्रतुवंशी कहलाने लगे। मित्रों, आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, कोई प्रतिक्रिया, कोई सुझाव हो तो कमेंट कीजिएगा। यदि हमारे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलेगा, अन्यथा हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक नहीं पहुंचेंगे। अपना ध्यान रखिएगा। जय श्री राम।